आज मैं फ्रेंड्स आपके लिए दो अलग अलग तरीके के शॉर्ट्स की रेसिपी लेके आई हूँ। ये शॉर्ट्स गर्मियों में बहुत ही चटपटे और बहुत ही अच्छे लगेंगे आपको। बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी है, एंड तक ज़रूर देखिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट इट. तो पहला जो शॉट है वो हम बनाने वाले हैं अमरूद से, और ये जो गुआवा शॉट है ना, ये बिल्कुल ही डिफरेंट है, बहुत ही चटपटा है। अमरूद वैसे तो आप नॉर्मली जो है नमक और मिर्ची लगा के खाते हो, लेकिन गर्मियों में अगर आप इस तरीके के एक बार शॉट बना के पी लोगे ना तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। यहाँ पे मैंने दो पके हुए अमरूद लिए हैं और इनका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा लगता है। गुआवा ड्रिंक्स मुझे स्पेशली बहुत पसंद है, आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगती हैं। तो ये जो अमरूद हैं ये बिल्कुल अच्छे तरीके से पके हुए हैं, हरे अमरूद हमें नहीं लेना है इस रेसिपी के लिए, और ये सॉफ्ट और पके हुए मीठे अमरूद हैं। तो इनको छील के मैं इस तरीके से देखिए टुकड़ों टुकड़ों में काट लूँगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार लिया है और ये सारा जो कटा हुआ अमरूद है ये हम मिक्सी जार में डाल लेंगे। चलिए इसके बाद थोड़ा सा मैं इसके अंदर पानी डाल देती हूँ। तो एक कप के करीब मैंने पानी डाला है और अब इसको पीस लेंगे हम अच्छे तरीके से। ये देखिए इसकी पेस्ट बन गई है, लेकिन ये पेस्ट थोड़ी सी थिक है। अभी मैं इसके अंदर और भी इंग्रेडिएंट्स डाल रही हूँ। तो मैंने आधा कप के करीब इसके अंदर फ्रेश पुदीना डाला है। अमरूद के साथ फ्रेश पुदीने का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और इसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा डाला है मैंने एक कप के करीब। अब ये सारी चीज़ों को हम पीस लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पीस लिया है, बिल्कुल ही बारीक पेस्ट हो गई है। लेकिन अभी क्योंकि अमरूद के अंदर हमने देखा जैसे बीज बहुत होते हैं तो इसको हमें छानना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं एक छन्नी ले रही हूँ और इससे सारी के सारी जो पेस्ट है हमारे पास अमरूद की और पुदीने की, इसको हम छान लेंगे। बाय द वे इसकी खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है, दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। तो ये drink आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए ये मैंने छान लिया है अच्छे तरीके से, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनके तैयार हो गई है। आधा कप के करीब पिसी हुई चीनी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ और इसके बाद मैं इसके अंदर काला नमक डाल रही हूँ आधा चम्मच के करीब। आधा चम्मच के करीब ही भुना पिसा ज़ीरा डाला है और आधा चम्मच के करीब ही मैं इसके अंदर लाल मिर्ची डाल रही हूँ। लाल मिर्ची से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसके बाद इसके अंदर हम नींबू का रस डाल देंगे। तो मैं एक पूरा नींबू इसके अंदर निचोड़ के और उसका रस डाल दूँगी। नींबू का रस आप थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हो, काला नमक और लाल मिर्ची भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हो आप। अगर आप बहुत ज़्यादा चटपटा पसंद करते हो तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी डाल सकते हो। ये सारी चीज़ों को देखिए मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब ये हमारा कॉन्सेंट्रेटेड मिक्स जो है शॉर्ट्स के लिए तैयार हो गया है। इसके अंदर मैं थोड़े से एक्स्ट्रा पुदीने के पत्ते डाल रही हूँ क्रंच के लिए।
और ये हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार हो गया है शॉर्ट्स का मिक्स। इसको आप चाहो तो as a normal cold drink बना के भी पी सकते हो। मतलब ये थोड़ा सा आप पल्प डाल दीजिए, उसके अंदर नॉर्मल ठंडा पानी डाल दीजिए और आपका जो है कोल्ड ड्रिंक तैयार हो जाएगा। लेकिन क्योंकि आज हम शॉर्ट्स बना रहे हैं और शॉर्ट्स बनते हैं सोडा से, तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा ग्लास लिया है, इसके अंदर दो कड़छी के करीब मैंने ये डाल दिया है शॉर्ट्स का हमारा drink. अब इसके बाद एक बड़ा ग्लास लिया है और इस ग्लास को मैं पूरा भर दूँगी सोडा से। और ये जो सोडा है ये बिल्कुल चिल्ड था, मैंने इसको अच्छे से फ्रिज में रख लिया था। अब ये जो छोटा ग्लास है मैं इसके अंदर इस तरीके से डाल दूँगी और ये जो है सोडा आपका तैयार है। आप बस इसको मिक्स कीजिए और इन्जॉय कीजिए आपका गुआवा सोडा। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है, अमरूद का जो ये शॉर्ट्स है ये बहुत ही टेस्टी लगता है, बिलीव मी। आप इस तरीके से चम्मच से इसको मिक्स मिक्स कर लीजिए और ये आपका जो है बहुत ही टेस्टी, बहुत ही रिफ़्रेशिंग और बहुत ही अनयूजुअल से टेस्ट वाला सोडा तैयार है। ये आप गेस्ट्स को भी सर्व कर सकते हो, इसका बहुत ही यूनिक टेस्ट आता है। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा रेसिपी, गर्मियों में ये बहुत ही अच्छी लगेगी आपको। फ्रेंड्स, अभी तक की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अब देखते हैं पुदीना शॉट। ये हमारे घर में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, गर्मियों में तो ये सबका फेवरेट होता है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा फ्रेश पुदीना ले लिया है, इसको अच्छे तरीके से धो लिया है, इसको मिक्सी जार में डाल देंगे। यहाँ पे दो कप के करीब समझ लीजिए मैंने पुदीना डाल दिया है फ्रेश। इसके बाद इसके अंदर चीनी डाल रही हूँ आधा कप के करीब। इसके बाद इसके अंदर डाल रही हूँ मैं आधा छोटा चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच ही मैं इसके अंदर भुना पिसा जीरा डाल रही हूँ और नींबू का रस डाल देंगे हम। तो यहाँ पे मैं एक नींबू का रस पूरा डाल रही हूँ और इसके बाद थोड़ा सा मैं पानी डाल दूँगी आधा कप के करीब और इसकी पेस्ट बना लेंगे हम। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे तरीके से पीस लिया है और ये जो हमारा है पुदीना शॉट्स का जो है कॉन्सेंट्रेशन लिक्विड तैयार हो गया है। ये देखिए ये बहुत ही खुशबूदार लग रहा है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आया है इसका। ये इस तरीके से दरदरा पिसा है और मैं इसको ऐसे ही रखूँगी। पुदीने वाले मिक्सचर को मैं छानूँगी नहीं क्योंकि पुदीने का जो क्रंच है वो मुंह में आता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने फिर से शॉर्ट्स वाला ग्लास ले लिया है छोटा और इसको भी मैंने जैसे आप बताया आप पानी में भी बना सकते हो, ठंडे पानी में। आ, मैं आज आपको सोडा में बनाना बता रही हूँ। तो यहाँ पे फिर से मैंने एक टॉल ग्लास ले लिया है, इसमें सोडा हम भर देंगे ऊपर तक और इसमें डाल देंगे हमारा ये पुदीने वाला शॉर्ट्स का ग्लास। डालते ही सारा का सारा जो ये पुदीना है ये ऊपर तक आ जाता है और देखते ही इतना यमी लगता है, इतना रिफ़्रेशिंग लगता है कि क्या बताऊँ मैं। तो ये गर्मियों में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही यूनिक चीज़ है, ज़रूर पसंद आएगी आपको। ये देखिए लग रहा है ना यमी।
और बहुत ही रिफ़्रेशिंग है, एकदम से आपको फ्रेश कर देगा। तो ये दोनों ही ड्रिंक्स आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इन दोनों में से कौन सी वाली drink आपको ज़्यादा अच्छी लगी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.